Hello everyone, you are watching serialsiyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग जानकारी। बात करते हैं आज रात के टीवी सीरियल ghumhaikisikepyaarhai की। तो शो के अपकमिंग ट्रैक में दिखाया जाएगा कि भवानी वीरू से वीनू से कहती नजर आएगी कि यहाँ पर कोई भी प्रैक्टिकली रिलेशनशिप नहीं है। अगर कोई मुझसे बोलता ना कि निनाद के 2% चांस भी हैं बचने के, तो मैं ज़रूर वो चांस लेती। सभी कहती है कि घर बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं हॉस्पिटल के ट्रस्ट से बात करूंगी और उनको बेटर ट्रीटमेंट के लिए शिफ्ट करूंगी। भवानी कहती है हमारे पास टाइम नहीं है और हम घर बेच देंगे। वीनू भवानी से कहता है कि आप हमारा फ्यूचर स्पॉइल मत करो ये घर बेच कर के, और वो कहता है कि हमें हाउस चाहिए और इसलिए वो कहता है कि कोई हमारी परवाह वैसे भी नहीं करता। भवानी कहती है और सभी यहाँ पर स्लैप करती है विनायक को। शांतनु यहाँ पर क्वेश्चन करता है ईशा से उसके बिहेवियर के बारे में Ishan के साथ। ईशा कहती है कि मुझे Ishan का बिहेवियर कैंडिडेट्स के साथ अच्छा नहीं लगा। निशी वहाँ आती है और कमेंट करती है ईशा के ऊपर। ईशा क्वेश्चन करती है, उसके ऊपर भी कमेंट करती है। निशु रिवील करती है कि ईशा से कि Ishan बहुत ज़्यादा हर्ट है और Reeva को सपोर्ट करने के चक्कर में। शांतनु कहता है कि मैं एक्सप्लेन करूँगा कि Reeva आखिर Ishan की एंगेजमेंट छोड़ कर के उस दिन क्यों चली गई थी। ईशा कहती है कि मुझे नहीं पता उसके बारे में। शांतनु कहता है कि तुम्हें कुछ भी नहीं पता कि आखिर Reeva वापस क्यों आई है। इधर निशु पूछती है कि लेकिन Ishan इतना ज़्यादा हर्ट क्यों है और तुम्हें क्या लगता है कि मुझे Ishan की खुशी के बारे में कोई फिक्र नहीं है। ईशा यहाँ पर समझाने की कोशिश करती है Reeva के बारे में, लेकिन निशु उसे रोकती है और कहती है कि भगवान के लिए प्लीज़ अब दोबारा से ये सब शुरू मत करो। और ईशा बहुत ज़्यादा ब्रोकन फील करती है अपने आप को। इधर सभी वीनू से कहेगी कि हम इतना ज़्यादा नीचे कैसे गिर सकते हैं। सभी रिवील करती है वीनू के क्राइम ऑफ एक्शंस के बारे में भवानी को। भवानी शॉक हो जाती है जब उसे पता चलता है कि जो अटैक हुआ था ईशा पर उसके पीछे वीनू था। वीनू सभी से कहता है कि तुम्हें मेरी रिस्पेक्ट करनी चाहिए अगर तुम्हें मेरी ज़रूरत है। सभी कहती हैं नहीं, हमें तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। नर्स आती है और वीनू से कहती है कि आपको 10 लाख रुपए पे करने पड़ेंगे निनाद के ट्रीटमेंट के लिए। वीनू कहता है सभी से कि पैसों को अरेंज करो या निकलो। भवानी यहाँ पर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है और वो कहती है कि इतना जल्दी हम इतना सारा अमाउंट कहाँ से लाएंगे। सभी कहती है कि मैंने कुछ प्लान बनाया है पैसों को अरेंज करने के लिए। ईशा यहाँ शांतनु से कहती है कि Ishan जो हमें नफ़रत करता है वो और नफ़रत करेगा। तभी वो कहती है कि मुझे Reeva से मिलना होगा। ईशा Reeva से मिलती है और क्वेश्चन करती है कि तुम मेरे बेटे को इतना दर्द क्यों दे रही हो। Reeva यहाँ पर बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ है ये जानकर कि ईशा Ishan की मदर है। Reeva कहती है ईशा से कि मैं कभी भी Ishan को हर्ट करने का सोच भी नहीं सकती। ईशा कमेंट करती है और वो कहती है कि Ishan की इस जो हरकत की है उसने, उससे भले ही मैं भी तो हर्ट हुई हूँ। Reeva कंपेयर करती है उन दोनों के सिचुएशन और ईवा यहाँ पर जो ईशा है वो कहती है तुम अब इस चांस को छीनने का मौका मत ढूंढो। यही सब दिखाया जाएगा आज रात के एपिसोड में, जिसमें ईशा यहाँ इंटरव्यूअर से कहती है, ईशान इस तरीके के पर्सनली आप उनसे बात क्यों कर रहे हैं? ईशान कहता है कि सॉरी, मेरा ये इंटेंशन नहीं तो वहाँ से चला जाता है। ईशान सिक्योरिटी गार्ड को चिल्लाता है Reeva को कॉलेज में घुसने देने के लिए, और तभी एक कॉलेज का स्टाफ आता है और कहता है कि सभी हैं जो Reeva को यहाँ पर कॉलेज में लाई थी। सभी यहाँ पर नीट बेड के लिए प्रिपेयर कर रही होती है, यानी कि वो निनाद के लिए बेड लगा रही होती है हॉस्पिटल के कॉरिडोर में। तभी उसके जो फ्रेंड है वो उसकी मदद करने आते हैं। सभी यहाँ पर फ़ोटो भेजती है हरिणी को और कहती है कि निनाद को अब यहाँ पर फ्री ट्रीटमेंट और मेडिसिन मिलेंगे। हरिणी शेयर करती है गुड न्यूज़ भवानी के साथ। भवानी कहती है मुझे यकीन नहीं होता कि ये सब कुछ तुमने अकेले किया। ईशान यहाँ call करता है सभी को और कहता है कि कॉलेज आओ अभी के अभी। सभी कहती है कि मैं अभी नहीं आ सकती, मेरा कुछ काम है। ईशान कहता है सभी तुम्हें 45 मिनट्स में आना होगा, अदरवाइज़ तुम कॉलेज से सस्पेंड कर दी जाओगी। और सभी यहाँ पर टेंशन में आ जाती है कि न जाने ईशान इतने ज़्यादा गुस्से में क्यों है। देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि जब ईशान यहाँ पर सभी को बताएगा उसके बारे में तब क्या होगा रिएक्शन। फिलहाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।